नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूँ कि आप लोग सब अच्छे हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे वीट डिप्लोमेसी यानी कि गेहूं कूटनीति की। दोस्तों, ये डिस्कशन बेसिकली आज की डेट में रेलेवेंट है Afghanistan को लेके और भारत और Afghanistan के रिश्ते जो पिछले काफ़ी समय से न्यूज़ में चल रहे हैं उसी के रिलेटेड ये एक छोटी सी चर्चा है। तो जहाँ तक देखिए दोस्तों, हम लोग बात करते हैं गेहूं कूटनीति की, या एक तरीके से बात करते हैं हम लोग कि भारत के रिश्ते Afghanistan से कैसे हैं और वो कैसे इवॉल्व हुए, तो इस चीज़ पे बहुत ज़्यादा समय ना लगाते हुए हम लोग प्रेजेंट सिनेरियो पे ज़्यादा चर्चा करेंगे। तो दोस्तों, यहाँ पर जब हम बात करते हैं तो सबसे पहली चीज़ हमें जो जाननी है वो ये है कि भारत एक तरीके से वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, जो कि विश्व खाद्य कार्यक्रम है, उसका बहुत समय से एक बहुत बड़ा भागीदार है। India has been a very big player with respect to the World Food Program, and we are one of the contributing countries to this World Food Program for a very long time. और <clears throat> दोस्तों, कहीं ना कहीं ये जो खाद्य विश्व लेवल का खाद्य कार्यक्रम है, इसमें भारत हमेशा से सपोर्ट इसलिए करता आया है क्योंकि एक चीज़ आपको जो याद रखनी है वो ये है कि ये सपोर्ट इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि कहीं ना कहीं इससे भारत की जो एक तरीके से कूटनीति है, वो भारत का एक तरीके से जो एक ओवरऑल स्ट्रेटेजिक गोल है कि वो विश्व का एक बहुत बड़ा प्लेयर बनना चाहता है और एक तरीके से विश्व में एक महत्वपूर्ण रोल प्ले करना चाहता है। तो उस कॉन्टेक्स्ट से अगर हम देखें तो पहली बात तो भारत जो है हमेशा से इंटरेस्टेड रहा है एक तरीके से विश्व खाद्य कार्यक्रम में सपोर्ट करने के लिए। तो what we are trying to say here friends is that India, because of its aspiration to be a global power, for a very long period of time has been one of the supporters of the World Food Program. And it has always found the fact that the program here could be very relevant, not only for our overall global power ambitions, but very importantly, India has also understood that the program will be a good reflection of India's global capabilities. दोस्तों, जो ये विश्व खाद्य कार्यक्रम है, इसमें भारत का एक तरीके से जुड़ना और उसका एसोसिएट होने का दूसरा महत्वपूर्ण कारण ये भी है कि कहीं ना कहीं भारत हमेशा से ये बात बताना चाहता था दूसरे देशों को कि वो भी एक तरीके से एक रिस्पॉन्सिबल देश है। क्योंकि देखिए दोस्तों, भारत ने अपने इतिहास में एक ऐसा समय देखा है जब खुद भी वो एक तरीके से खाने के लिए परेशान था और कहीं ना कहीं हम लोग उस समय आज़ादी के कई सालों तक दूसरे देशों से खाद्य पर निर्भर थे। लेकिन उसके बाद हम लोग जब हम लोगों ने ग्रीन रेवोल्यूशन का इम्प्लीमेंटेशन भारत में किया तो कहीं ना कहीं उस ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद भारत जो है एक तरीके से आत्मनिर्भर बन पाया।
आज की डेट में भारत को एक ये चीज़ लगती है और हमारी जो विश्व नीति है उसमें कहीं ना कहीं हमारे विदेश नीति में एक ऐसा मानना भी है, एक ऐसी सोच भी है कि भारत को एक तरीके से कहीं ना कहीं हमें पूरे विश्व में वो चीज़ वापस देनी चाहिए जो चीज़ हमारे पास आज की डेट में है। तो what we are trying to say here, friends, again is that the second reason why India is supportive of the World Food Program is not only because of the global power ambitions that we today have as such, but an important aspect is that India also believes in the culture of giving. The culture of giving has also been a part of our foreign policy for a very long period of time. It is also important to understand that when we became independent, we were ourselves dependent upon food from outside. And whether it was the American Public Law 480 program or whether it was food aid from other countries in the world, India, for a very long period of time, was dependent upon food. But after the success that we had with the Green Revolution, India was able to change the narrative of the food itself and it became a self-reliant country. Today, not only we are self-reliant, but we are one of the major exporters of grain. So it is important, friends, to understand that based on this thought, India has a very important objective and a role here to play when it comes to giving back to the society, and the society here that we conceptualize is the international society. तो दोस्तों, भारत एक, जैसे मैंने आपको बताया कि विश्व खाद्य कार्यक्रम से बहुत समय से जुड़ा हुआ है और अब जानने की बात यह भी है कि इस विश्व खाद्य कार्यक्रम के तहत हम लोग दूसरे देशों की मदद करते आए हैं। उनको जब जब एक तरीके से अलग-अलग किस्म के खाद्यों की रिक्वायरमेंट हुई, ज़रूरत पड़ी, भारत ने हमेशा दी। आज के इस डिबेट में दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण जो देश जिसके बारे में हम लोग चर्चा कर रहे हैं वो है Afghanistan. भारत ने Afghanistan को एक तरीके से खाद्य हमेशा से देता आया है। Afghanistan की स्थिति दोस्तों ऐसी रही है कि भारत हमेशा से उस देश के साथ जुड़ा रहा है। कहीं ना कहीं Afghanistan के बिना भारत और भारत के बिना Afghanistan देखा ही नहीं गया। हम लोग हमेशा से एक थे और वो एकजुटता जो दोनों देशों के बीच में थी, उस एकजुटता के तहत कहीं ना कहीं ये देखा गया कि दोनों देश एक दूसरे के साथ लगे रहे, इंगेज करते रहे। Afghanistan में मसले खराब होने के कारण, जंग होने के कारण, युद्ध होने के कारण और लंबे समय तक ये जंग और युद्ध चलते रहने के कारण एक तरीके से विकास का कार्य वहां पर प्रगति नहीं कर पाया।
तो भारत ने, क्योंकि हम अफगानियों से हमेशा जुड़े रहे, हमारा ऐतिहासिक रिश्ता बना रहा उनके साथ, उस कॉन्टेक्स्ट में, उस स्थिति में भारत ने हमेशा अफगानियों की इस लेवल पे मदद करी। तो यहाँ पर ये मत भूलिएगा दोस्तों कि हम लोगों ने खाद्य उनको पहली बार नहीं बल्कि पहले भी देते आए हैं, और ये देने से हम एक तरीके से अपनी सॉफ्ट कूटनीति दिखाने की कोशिश करते हैं, जिसको सॉफ्ट डिप्लोमेसी भी बोला जाता है, या कई बार जो है हम सॉफ्ट ताकत यानी कि सॉफ्ट पावर भी बोलते हैं। तो उस कॉन्टेक्स्ट से देखा जाए तो Afghanistan हमारे इस विश्व खाद्य कार्यक्रम के तहत अगर उस नज़रिए से हम लोग देखें तो एक महत्वपूर्ण देश है। So friends, what we are trying to say here again is that, uh, you know, when it comes to Afghanistan, specifically when we look at the World Food Program, Afghanistan has been a very crucial country for us because we have a historical bond with Afghanistan. We never conceptualize India without Afghanistan, and the Afghanis have never conceptualized Afghanistan without India. We have always looked together to each other, and what is important to understand here is that both these countries have often looked at each other in a very progressive manner. And because Afghanistan has always been a war-ravaged country, it has been always involved in some or the other war, be it the war that the, you know, the, the war that happened after the Soviet invaded in 1979, or be it the war that happened in the form of civil war after 92, or be it for that matter the US invasion of Afghanistan in 2001. Every time Afghanistan has been badly affected by war. And India, as a important contributor for regional stability and peace, has often contributed in the form of World Food Program to Afghanistan for food aid. So this is not the first time we have provided them food aid, we have provided them food aid earlier also. And this also is a reflection, apart from our global ambition that we talked about, but also about our soft power ambition. It's a very important aspect of our soft diplomacy at work that we are in a position today to offer to the Afghanis something that they do not possess and something that they genuinely need. It is in this context that we look at Afghanistan as a special country where this developmental assistance that we have been providing to them is just merely a continuation. तो दोस्तों, अब पिछले साल अगस्त के महीने में Afghanistan में तालिबान का टेक ओवर होता है। तालिबान के टेक ओवर होने के बाद पूरे संसार में कहीं ना कहीं एक दहशत सी मच जाती है कि भाई ये तालिबान वाले फिर से आ गए।
हम लोग ये चीज़ जानते हैं, मैंने Unacademy के प्लस कोर्सेज में तालिबान के ऊपर आठ घंटे की चर्चा की है। तालिबान के बारे में मैंने अपनी आईआर की किताब और मेरी जो तालिबान स्पेसिफिक एक छोटी किताब है उसके बारे में भी मैंने बहुत चर्चा वहाँ पर की है। हम लोगों ने हमेशा एक चीज़ ये देखी है कि तालिबान भारत के लिए ना तो खतरा था, ना खतरा है, ना कभी खतरा होगा। जो बच्चे मेरे से पढ़ चुके हैं वो ये बात जानते हैं, लेकिन अब हम उस एस्पेक्ट पे नहीं जा रहे। तो मैं जो आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ वो सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट ये है दोस्तों कि पिछले साल जब अगस्त में तालिबान ने Afghanistan का टेक ओवर किया, भारत के मन में कोई बहुत बड़ा बदलाव नहीं आया। भारत की नीतियों को लेके कोई बहुत बड़ा बदलाव नहीं आया, क्योंकि हम लोग Afghanistan की मदद पहले भी कर रहे थे, हम लोग Afghanistan की मदद आज भी कर रहे हैं। तालिबान के आने से भारत के Afghanistan से रिश्तों पे कोई इम्पैक्ट नहीं हुआ और ना कभी होगा। हम लोगों का रिश्ता उनसे जैसा पहले था वो रिश्ता अभी भी वैसा है और आगे आने वाले समय में मजबूत होगा। लेकिन अब सबसे बड़ा सवाल दोस्तों यहाँ पर यह उठता है कि जब ये तालिबान आया, हमने अभी तक उसको रिकॉग्नाइज नहीं किया है, हमने उसको रिकॉग्निशन नहीं दिया है, क्योंकि हम लोग अभी वेट कर रहे हैं कि बाकी देश भी जो है उस डायरेक्शन में आगे बढ़ेंगे और तालिबान थोड़ी अपनी एक तरीके से नागरिक नीतियों को थोड़ा और अच्छे तरीके से बनाएगा। उसके बाद हम लोग कोशिश करेंगे कि कहीं ना कहीं भारत जो है एक तरीके से तालिबान को रिकग्निशन देगा। लेकिन जब तक रिकग्निशन नहीं दिया जाता, क्या उसका मतलब ये है कि हम तालिबान से नाता ना रखें? वो तो चीज़ गलत होगी, क्योंकि बात यहाँ पर तालिबान से नाते की नहीं है दोस्तों। बात यह है कि जो विकास कार्य भारत करता आ रहा था, वो विकास कार्य से हम एक आम अफगानी नागरिक के जीवन को छू पा रहे थे। तो क्या हम उस आम नागरिक के जीवन को, एक आम अफगानी के जीवन को जिसको हम अभी तक छू पा रहे थे, क्या हम उसको छोड़ दें? वो नहीं छोड़ सकते। उस स्थिति में अगर देखा जाए दोस्तों, तो कहीं ना कहीं आप समझने की कोशिश कीजिए कि भारत ने एक कदम उठाया, और वो कदम ये उठाया कि चाहे तालिबान हो चाहे कोई भी रेजीम हो, भारत जो है एक तरीके से खाद्य की सेवा जारी रखेगा। अब जब ये बदलाव हुआ Afghanistan में, बदलाव के बाद एक तरीके से तालिबान आया, तो कहीं ना कहीं खाद्य को लेकर कमी महसूस की गई। तो भारत ने तालिबान को ये बात बोली कि देखिए, हम आपके रेजीम से कोई लेना देना नहीं है, हम आपको खाद्य देना चाहते हैं, हम देंगे आपको, लेकिन अड़चन इसमें केवल एक पाकिस्तान है, क्योंकि हम खाद्य देना चाहते हैं, सबसे जल्दी तरीके से खाद्य आपको अगर मिलेगा तो पाकिस्तान के तहत मिलेगा। लेकिन आप सब जानते हैं कि पाकिस्तान ने कहीं ना कहीं इस चीज़ में हमेशा से अड़चन बनाई। पर पाकिस्तान ने हमेशा से ये सोचा कि नहीं भाई, हम भारत को किसी भी तरीके से Afghanistan में एंगेज करने के लिए मौका नहीं देंगे।
तो भारत ने तालिबान को बात बोली कि देखिए तालिबान, हमें आपके रेजीम से मतलब नहीं, हमें आम अफगानी नागरिक से मतलब है। हम एक ऐसा देश है जो Afghanistan के आम नागरिकों के साथ जुड़ना चाहते हैं और हम जुड़ते आए हैं, उनकी सेवा करते आए हैं। तो अगर पाकिस्तान हमें गेहूँ आप लोगों को देने से रोकेगा तो वो गेहूँ हम ईरान के तहत या कहीं ना कहीं मध्य एशिया के जो देश हैं उनके तहत हम लोग प्रोवाइड करें। भारत ने ईरान से बात करी, भारत ने ईरान को बोला कि ईरान अगर ऐसी ज़रूरत पड़ती है कि हमें आपके देश से होते हुए Afghanistan में गेहूँ प्रोवाइड करना पड़े अफगान के लोगों को, तो क्या आप हमारी मदद करेंगे? तो ईरान ने एकदम मदद करने के लिए हाँ कर दी। ईरान बोला कि भारत हमारे आपसे भी रिश्ते अच्छे हैं और अगर आप अफगानियों के लिए मदद करना चाहते हैं तो आप आइए। तो यह हमारे फेवर में आया। फिर भारत ने मध्य एशिया के देशों से बात करी और पूछा कि भाई देखिए, क्या आप हमारी मदद करेंगे अगर हमें Afghanistan की तरफ गेहूँ प्रोवाइड करना पड़े? भारत के प्रधानमंत्री ने पिछले महीने एक तरीके से एक वर्चुअल समिट किया सेंट्रल एशिया के साथ, मध्य एशिया के देशों के साथ। मध्य एशिया के देशों ने भी हमारा समर्थन किया इस काम। तो इस स्थिति में अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं जब ईरान से और मध्य एशिया के देशों से हमें समर्थन मिला तो पाकिस्तान को ये चीज़ बहुत महसूस हुई कि अगर वो भारत को रोकेगा तो भारत रुकने वालों में से नहीं है। भारत जो करना चाहता है वो करेगा। उसने ये कोशिश करी कि वो भारत को अफगान से ना जुड़ने दे। जब हमने ईरान से, मध्य एशिया के देशों से एक तरीके से सहमति बनाई तो हमने तालिबान के जो एक तरीके से विदेश मंत्री थे, आमिर खान मुताकी जिनका नाम है, हमने उनको बोला, हमने आमिर खान मुताकी साहब को बोला कि देखिए हम आपको गेहूँ प्रोवाइड करना चाहते हैं, देना चाहते हैं आपके लोगों को, और इस कार्य में ईरान हमारे साथ है और मध्य एशिया के देश हमारे साथ है, लेकिन ये पाकिस्तान जो है ये एक तरीके से अड़चन बना हुआ है। और हमने इनको बोला, आमिर खान मुताकी जो तालिबान के एक तरीके से विदेश मंत्री हैं, हमने उनको ये बात बोली। हमने बोला कि देखिए अगर आपको ईरान या मध्य एशिया के देशों से गेहूँ प्रोवाइड किया जाएगा तो उसमें समय लगेगा, लेकिन यही चीज़ अगर पाकिस्तान के तरीके तहत प्रोवाइड की जाएगी तो उसमें समय नहीं लगेगा। तो आप पाकिस्तान को ये बात बोलिए। तो दोस्तों सबसे आश्चर्यजनक चीज़ ये है कि आमिर खान मुताकी जो है उन्होंने एक तरीके से पाकिस्तान पे दबाव डाला, पाकिस्तान को बोला और पाकिस्तान को ये बात बोली कि आप भारत को गेहूँ प्रोवाइड करने के लिए अपने देश से एक्सेस Afghanistan आने के लिए प्रोवाइड कीजिए।
दोस्तों, इससे दो चीज़ें समझ आती हैं। पहली चीज़ ये समझ आती है, जो मैं हमेशा से आपको बोलता आया हूँ कि भारत के तालिबान से रिश्ते बहुत अच्छे हैं। वो इतने अच्छे हैं कि आज की डेट में ये प्रूव हो रहा है कि जो Afghanistan में उनके एक तरीके से विदेश मंत्री हैं, वो इस चीज़ को भारत के फेवर में पाकिस्तान पे दबाव डलवा के अग्री करवा रहे हैं। और पाकिस्तान दबा, पाकिस्तान इस बात को एक्सेप्ट करा और इसी कारण से आप देखिए दोस्तों कि भारत ने 2500 मैट्रिक टन गेहूँ जो है अटारी से होते हुए Afghanistan के लिए कहीं ना कहीं पाकिस्तान के थ्रू भेजने की रिहाई करी। भारत ने एक तरीके से तालिबान के लिए एक विशेष दूत अपॉइंट कर रखा है, जो कि भारत की इंटेलिजेंस संस्थाओं से बिलोंग करते हैं। हमें उनके नाम और उनके कार्य के बारे में चर्चा करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो एग्जाम के लिए रेलेवेंट नहीं, बट एक विशेष दूत हैं। और ये विशेष दूत जो हैं एक तरीके से जमीनी लेवल पर Afghanistan में रह के भारत के प्रबंध तालिबान से बना के और भारत का जो एक तरीके से अप्रोच है कि वो अफगानियों के जीवन को छू पाए, उसको अभी भी फ्यूचर एक तरीके से फुलफिल कर रहा है। तो भारत के तालिबान से भविष्य के रिश्ते हमेशा बने रहेंगे। और ये जो गेहूँ कूटनीति अभी हुई है, ये एक तरीके से सिर्फ यही चीज़ को समर्थन दे रही है कि पहली बात, भारत के तालिबान से रिश्ते अच्छे हैं। दूसरी बात कि भारत तालिबान पे इतना इन्फ्लुएंस रखता है कि तालिबान के विदेश मंत्री पाकिस्तान को, जो कि एक अड़चन बना है भारत और Afghanistan के बीच में, उसको कन्विंस कर पाए। और उस कन्विंसमेंट के थ्रू भी कहीं ना कहीं हम लोग जो है गेहूँ कूटनीति में सक्सेसफुल रहे। तो भारत और तालिबान के रिश्ते आगे बने रहेंगे, मजबूत होते रहेंगे। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि जैसे जैसे अंतर्राष्ट्रीय स्थिति और इवॉल्व करती है, जब रिकग्निशन दूसरे देश देना शुरू करेंगे, जब तालिबान अपनी नागरिक नीतियों को और थोड़ा लोगों के सामने, पूरे संसार के सामने पेश करेगा, तो भारत उस चीज़ में अपना कदम अवश्य ले। तो friends, one thing we have to understand is that we wanted to provide wheat to Afghanistan and Pakistan was obviously an irritant in the same. So when Pakistan was an irritant, then India adopted a simple approach. We spoke to the Iranians and we spoke to the Central Asians. We had a virtual summit with Central Asia last month. And we asked the Central Asians that, see, we want to provide wheat to the Taliban. We want to provide wheat to Afghanistan. You see, one important thing to understand is that India has always had a very decent relationship with Taliban. I have explained this in my IR book. I have explained this in my book on Taliban that I have written separately.
Because Taliban is a very opaque thing about, you know, not only in India but globally also. So in every aspect of my academic intellect where I have tried to reach out to you, I have told you this, and including that we had an 8-hour class on the Unacademy platform in my plus course on IR where we explained and we understood who these Talibanis are and why do we have a good relationship with them. So, you know, we wanted to reach out to the Afghani people. We wanted to give them the wheat despite the coming of Taliban that happened last year. Pakistan was obviously an irritant. They said, no, we don't want to provide you access for that. So we spoke to the Iranians, we spoke to the Central Asians. Both of them agreed. When both of them agreed, Pakistan felt isolated. They said, you know, if India is going to eventually encircle us from all the other sides, then might as well we need to do something. And we then told uh, Amir Khan Muttaqi, who's the foreign minister of Taliban, that see, we can provide you wheat from Iran in Central Asia if required. But if we do that, then the problem is that it will take time. But if it comes through the land route via Pakistan, and if you can talk to these Pakistanis, you get the wheat very fast. The fact that Amir Khan Muttaqi, who's the foreign minister of Taliban, told the Pakistanis that allow India access proves the fact that India has a strong relationship with Taliban to the extent that we can influence Taliban to even convince Pakistan to display a specific behavior. We don't need a bigger proof of how good friends we are with Taliban. So India already has a special envoy on the ground with Taliban. We have this special envoy who's a part of the India's intelligence community. We don't need to go into the name of that personality. We are managing our relationship on the ground with Taliban, and the future is that we will continue to help them. And this is an example where they have actually supported us. And this is a small tweet image, if you can see, that image belongs to Zabihullah Mujahid, who's the spokesperson of Taliban, who has basically written this message in Urdu. But in that message, it's very clearly written that he thanks India for the wheat aid that India has provided. So our relationship with Taliban will continue to evolve and we will continue to work for the welfare of the Afghani people. तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि इस छोटी सी वीडियो से आपको इस गेहूं कूटनीति के बारे में एक अच्छी जानकारी मिली होगी, एक अच्छा क्लैरिटी मिला होगा। Thank you. So I hope friends that through this small video on the wheat diplomacy between India and Afghanistan, which is a new feature, you got some good clarity. And uh, I hope you understood that the kind of influence India enjoys over Taliban today. Thank you.